आज नव्यूग में बात हम करेंगे तमाम ऐसे लोगों की जो की हिचकते हैं मेंसुरेशन का नाम लेने पर जिब इलकुल मेंसुरेशन की बात करें फिलहाल आम लोग इसको पीरिट्स भी बोलते हैं इसको डेट भी बोलते हैं और हिंदी में इसको मासिक धर्म कहा चाता है य आज हम मासिक धर्म के बारे में इसलिए बात करना चाते हैं क्योंकि हमारी सुसाइटी में आज भी एक टैबू है जिस पर लोग खुलकर बात नहीं करते हैं घर पे अगर देखा जाए तो बच्चों को जो जानकारी होती है मासिक धर्म की वो बाहर से मिलती है घर से जादा नहीं मिलती है यही कारण हो सकते है कि मासिक धर्म को लेकर अभी भी हमारी इंडियन सुसाइटी में बहुत सारे मिसकंसेप्शन्स है चलिए आज हम इस पर बात करेंगे और जाने की कोशिश करेंगे कि आखे ऐसे कौन से कारण है कि पूरे भारत में आज भी मासिक धर्म प प्रिती चोदरी जोड़ चुकी है जो की सोशल एक्टिविस्ट भी है और मेंसुरेशन पर लगों को यह पैट्स भी जो हमेशा देती भी है और हमेशा लोगों को जागरू करने की कोशिश करते हैं प्रिती जी सबसे पहले आप से हमारा सुआल यह रहेगा कि जमू कश्मी हुए हमासिक दर्म को लेकर देखिए प्रिया जहां तक मुझे लगता है मासिक दर्म की बात है इस चीज के बारे में तो डिसकुर्शन ससाइटी में होनी चाहिए जितनी अवेरनेस जागरूपता होनी चाहिए साइटी में वह नहीं है विकॉज लाक ओफ एडिकेशन हम स् आप को चीजें पढ़ा ही जाती है कि सबसे इंपॉर्ड़न कॉम्पोनेंट है जो की एक चाप्तर में रिस्ट्रों के रह जाता है उसमें भी कुछ इस्सा इसका पढ़ाया जाता है बट इस चीज के बारे में जो खुलके डिसकुर्शन होनी चाहिए ओपन डिसकुर्शन ह तो यही जब जनरेशन आगे बड़ी होती है पीजिए इसे अचिए ही चलता आ रहा है हमारे सुसाइटी में भी और हमारे अपने घरों में भी इस चीज को बढ़ा विया पनाया है कि हम हभीटेश करें दिसक्त करने ने जी बिल्कुल बिल्कुल प्रिति जी आप सही कह रहें इससे पहले हम कुछ आंकड़े भी बता देते हैं फिर उसके बाद हम दूसरे गेस्ट का भी स्वागत करेंगे आपको यह बताला चाहेंगे कि 36% महिलाएं जो है सिर्फ पैड का इस्थमाल करती हैं बाकी आज भी महिला ऐसे हैं जो सिर्फ कपड़ों का ही इस्थमाल करती हैं पिरिट्स के दोरान और 48% ही किशोरी ऐसे हैं जिनकों की मासिक धरम की जानकारी होती है यानि पहले जब मासिक धरम उनको आता है तब ही उनको जानकारी होती कि यह क्या चीज़ है और 70% लड़कियां जो की मासिक धर पूरी जानकारी होती है यानि कि मासिक धर्म क्या है ये कैसे शुरू होता है क्या एज रहती है सिर्फ पच्पन परतिशत लड़कियों को जानकारी होती है और वही अगर हम बात करें तो चोबन परतिशत लड़कियों को मासिक धर्म की प्रात्मिक जानकारी जो होती है उनकी मा देती है और बाकी की जितनी भी 55 पर्तिशत आसपास ऐसी लड़की रहती है जिनकों की उनके दोस्तों के या फिर स्कूल से या फिर आसपास की महिलाओं से जानकारी मिलती है यानि आज भी हमारे देश में सिर्फ 54 पर्तिशत ही लड़की ऐसी है जिनकों की मा जानकारी दे देखा जाये तो हमारे जमुकश्मीर में अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो युवाओं को नहीं पता है और लड़कियों को भी जानकर ही नहीं पता है कि मासिक धर्म क्या होता है तो सबसे बड़ा स्वाल यहां पर उड़ता है कि सिर्फ चोवन परतिशत ही लड़ है जाते हैं इसकूल होंगे या कॉलेजिस में हो तो दौरान काफी उन पर एमबरेस्मेंट भी उनको जो फील करने पड़ते है क्योंकि मेरा परसनल एक्सपीरिंस भी रहा है काफी एमबरेस्मेंट होती है पूरे स्कूल तक जानकारी चले जाती है कि यहां पर बलड़ कैस sex education जो है वो जरूरी है तो पहले awareness जिसको हम psycho education कहते हैं about the menses और मिनार्की इसको कहा जाता है जो first period आते हैं उसको हम मिनार्की कहते हैं science में तो मिनार्की आने से पहले जो girl child है उसको जो है पूरी इसकी knowledge जोनी चाहिए यह काब आती है कैसे कैसे क्यों के हमने यह देखा है कि pre-match depression बहुत कामन होता है जो first time आती है उसके बाद जो बच्ची आ है उनमें हमने यह देखा है कि वो depression में चल जाती है जी बिलकुल जगदीशी यहां पर एक सब्सक्राइब जाती है पर इसे mental effect कितना घातक होता है इसे बहुत जादा फर्क पढ़ता है इसमें basically हम इसको कहते हैं कि यह acute stress reaction में यह बच्चे चले जाते हैं जिसकी वज़ा से irritation हो जाती है, need disturb हो जाती है, इनमें helplessness, hopelessness, worthlessness के ideas आ जाते हैं तो यह actually इनमें एक जो अपसाध है वो कारण बन सकता है इसका, यह frustrating factor बन जाता है कहीं बच्चीयों में जिसको हम कहते हैं इसके लिए basically कहा है कि बच्चीयों की education इसके बारे में detail क्या है, यह जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर उनको घर से नहीं पता चलता है, बाहर से पता चलता है, तो वो information पूरी नहीं होती है, वो misinformation होती है, उसकी वज़ए से वो और भी परेशान हो जाती है, और य यह भी कहेंबार जो जैसे आपने बोला, यह भी कहेंबार वो सोचने जाते हैं कि मुझे कोई गंबीर बिमारी जो है, वो हो गई है, अगर उनको यह knowledge नहीं है, तो वो उस डंक से सोचना शूरू कर देती हैं, उसकी वज़ए से basically हम जो देखते हैं, कि बच्चे बहुत irritation, अगर वो कहीं बार मदर से या अपनी फैमिली से भी शुपाने की कोशिच में, डिप्रेशन में चली जाते हैं, जिसको हम acute stress reaction कहते हैं, at the time of menarche, तो इसलिए basically है कि psycho education and education about the period, उनको detail पता होगी, तब ही वो है, इसको handle कर सकते हैं properly, तो मैं यह समयता हूँ, जी जी परिती ज अब आप से सवाल हमारा रहेगा कि पूरे अगर हम बात करते हैं, सिर्फ 36% ही जो लड़कियां है वो पैट्स का इस्तमाल करती हैं, बाकि आज भी पुराने तरीके की तरह कपड़े का इस्तमाल करती हैं, जो भी काफी गातक भी हो सकता है, उससे काफी गंबीर रोग भी हो पर यह नहीं पता होता है कि इससे कौन से कौन से गंबीर रोग हो सकते हैं, तो क्या लगता है कि सरकार को कौन सी पहल उठानी चाहिए ताकि तमाम महिलाओं को एजानकारी मिल पाए कि मेंसुरेशन में आप किस तरह से अपने आपको जो है बचा कर भी रख सकते हैं और इस कि सिर्फ हमें ओरत को विमन से को अवेर करना है समाज में दोनों वर्ख रहते हैं पुर्ष वर्ख भी महिला वर्ख भी है तो हमें यह जिजे बहुत ही लेवल पर इनिशेट करनी पड़ेगी लोगों को अवेर करना पड़ेगा बाट फॉस्ट अशेप्ट अशेट लड़ है यह बिमारी है तो मुझे लगता है सबसे पहले लोगों को दिमाग में यह चीज़ करने की जिए अगर आम बात करें तो आप खुद जो है पैट्स लड़कियों को देती भी है और लगातार अवेर भी करें क्योंकि कैम्पेइन भी आपने लगाए हुए हैं तो आ पिलाओं के लिए इतना सा पैसा रखना चाहिए ताकि वो मेंसुरेशन के दोरान पैर्स का इसमाल कर पाए बिलकुल बिलकुल प्रिया बहुत इंपॉर्टन्ट है यह चीज़ सुनने में हम जब इसको डिसकुस में कर पाते हैं तो इसकी इंपॉर्टन्स हम नहीं संजा प करना चाहते हैं तो इसकी सद्प्राइब पर जाते हैं तो कहीं सारे लोगों को इसका रीजन नहीं पता होता है कि आपने कपड़ा इस्तमाल कर लिया है यह आप रौपर्ली उसको डिस्पोज ओप नहीं कर पा रहे हो तो उन सारी सीजों की जो पूरी ज्रानकारी है वो लो कि यह हम एक महीने का 40-50 रुपे का खट्या है यह हम नहीं एफोर कर सकते हैं जब कि गवर्मेंट की तरफ से इसे बहुत सारे इनिशियेटिव उठाए गए थे पिस आए दिनो रेल्वेस सेशन पे बस सैंट पे सैनेटरी नापकिन की डिस्पेंसिंग मशीन लगाई गई थी जिसमें एक रुपे का एक सैनेटरी नापकिन आपको अवेलेबल था बहुत सारी गवर्मेंट ने ऐसी स्कीम लगाई हैं जो शायद अभी इंप्लेमेंट नहीं हो पाई हैं बहुत काम जगाउं पे होंगी रेल्वेस सेशन पे मैंने शायद देखा होगा यह एरपोर्ट जो लोग रेल्वेस सेशन या एरपोर्ट जा रहे हैं मुझे लगता है वो दूसरा सेनेटरी नापकिन मार्केट से लेके भी इसको खरीब के इस्तेमाल कर सकते हैं जिस लोगों को हमें जिन तक हमें पहुंचना है वो शायद इस तीज के बारे में जानते ही नहीं है कि सैन है जी मादा नभी कृप रिएंग भी जो जिस ममटी झ stविए जौ अपनी आकशन करेंगी यह उस बारे में अपको बात नहीं करनी है जब आपको मासिक जरम आएगा तो आपको कप access करना है उस् Michal कर रहा है उसी साइध में को समाज में कोई भी वर्फ इसके बार में बात करने के लिए प्यार महीं है इसे अभी विल्ट टावू समझा जाता है जिब बिल्कुल आप सही बो रहा चलिए जगदीश जी अब आपसे भी हमारे एक स्वाल रहेगा कि जिस तरह से अगर हम बात करें तो मेंसुरेशन के दोरा कि उसे पाला तो मेंटिल एफेक्ट ना पढ़ता है इस पर काई क्षिक ह agre body के hormone change होती है regularly हमने दिखा है कि premature tension word use किया जाता है अब premature depression भी इसको कहा जाता है यहाँ premature stress जो इन में आ जाता है 3-4 दिन पहले ही जो periods आने से पहले आ जाता है यह इसको हम premature stress कहते हैं तो because of hormone जो change हो रहे हैं उसकी वज़ा से भी होता है lack of awareness की वज़ा से भी होता है less education वज़ा के भी होता है social stigma, family stigma और जो less discussed यह बाते होती है family जिन में जो के बड़ा इसको stigma type मैसूस करते हैं और discuss नहीं की जाती जैसे बता रहे थे आप आलड़ी आज का topic बहुत अच्छा आपने रखा है let's discuss the period तो जो discussion अगर होगी openly तो let's talk period जो आपने रखा topic is very good तो awareness, workshops खुलके बाद करना family में, mother और daughter की bonding अच्छी होनी mother का educational level अच्छा हो जो अपनी daughter को अच्छी तरह guide कर सके properly कि इस दुरान उसको कैसे handle करना है sanitization का से रखनी है आप सब लोगों को भी यहां पर जो हमारे बजूर्ग होते हैं यहां मारे गर की महिलाएं होती है उनको जो आने वाले बच्चे होते है या 12-13 साल की जिनकी उमर है उनको बताना चाहिए कि mensuration क्या होता है यह इस दोरान आपको क्या चीजों पर सबसे बड़ा जो मैटर करता है वो सोसाइटी के साथ अपनी जो फैमिली भी मैटर करती है इसमें बिल्कुल देखे ऐसा है कि अभी इतनी अवेरनेस आपको होगे तो अर्बन एरिया में होगी रूरल एरिया में इतनी अवेरनेस नहीं है और इसको स्टिग्मा ही समझा जाता है अगर हम कहें नहीं सब जो रूरल एरिया में सब लोग ओपनी इसको डिसक्स करते हैं ऐसा नहीं है इवन फैमिली में मदर डाटर के साथ डिसक्स भी नहीं करती हैं ये बाते तो जब ये अगर आपको पहले से इसका पता होगा तो जो बचे हैं वो depression या stress में नहीं जाते हैं अगर पहले से नहीं पता है उसको एकदम ऐसा period आ जाते हैं जिसको मिनार्टी कहते हैं तो बच्चा confused हो जाता है तो society का तो रोल है पहले तो family से शुरू होना काम बिल्कुल फैमली इस फर्स्ट यूनिट आफ सोसाइटी फैमली में awareness होगी तो आगे सोसाइटी में होगी तो family है फिर आपके relative है फिर जहाँ आप रहते हो वहाँ सोसाइटी है तो यह सारी मिलके जो काम करें अगर इसकी awareness में फ्छोड़ी workshop हो इसको openly discuss किया जाए मैरिट्स, दे-मैरिट्स इसके discuss किया जाएं इसमें कैसे पूरा बताया जाए sanitation के बारे में जैसे अभी बात करेख कपड़ा ही use करते है Luca sanitary repairs क्या-kya roll रहता है उस दुरान क्या… इसकी importance क्या बिल्कुल जिए जे पृत सारे सुवाल आते हैं जिस पर बहुत सारे सामने आ सकती है पर समय कम है तो जल्दी से हम आप से भी स्वाल पूछेंगे कि अगर हम बात menstruation की करें तो उस दोरान तीन से चार दिन तक जो लड़की होती है जो महिलाएं होती है मंदिरों में नहीं जा सकती है नाहीं पूजा कर सकती है और कीचन में भी जाने के लिए restrictions होती है तो कितना जरूरी हो जाता है कि इस दोरान जो फीमिल है उसको वेर पहले जैसे ही उसको उसके साथ भी होना चाहिए यह जो restrictions होती है मंदिरों में नहीं जाना किचन में नहीं जाना खाने को हाथ नहीं लगाना तो इस चीज़ों को बदलने के कितनी जुरूरर है देखे प्रिया मुझे लगता है मेंस्टुरिशनल को बड़े ही दिलत तरीके से प्रज़न किया गया है हमारे सुसाइटी में इसके साथ बहुत सारे मिक जोड़ दी गये हैं आप इम दोनों में तूजा नहीं कर सकते उसका कोई रीजन है वो को नहीं किया गया है क्या साइ अशुड़ नहीं है तो इस तरीके से प्रिजन किया गया है कि आप उसके अशुड़ अशुड़ अवस्पा में हो राप कि जाना है पूजा वली जगा में नहीं जाना है वुझे लगता है यह सारी सीजे वाइप आउस करने की ज़रूरत और पार इस सामली में जो सिग्मा है तो शुड़ सिग्मा जो होता है पीर जाया है सब लोग उसको एक पीमिल को ऐसा ट्रीजमेंट देते हैं कि नहीं अभी यह अशुड़ है से नहीं है इसको मतलब नॉमल मंथी पीर जाया हुए तो पांच दिन हमें इसके साधा ज़दा बात नहीं करनी है इसको साइज कर सकते हैं पर तिल अभी भी यह प्रॉब्लम है कि यह पर यह तो इंपेक्ट है और दूसरे एक मिस कंसेप्ट यह भी है कि इस दोरान नहाया नहीं जाता है क्योंकि कुछ लोग मुझे यह सुनने भी मिला था कि मैंसुरेशन के दोरान पहले दो दिन नहीं नहीं नहाना चाह उस पर क्या लगता है आपको यह प्रिया इसके जो अधिकल तर्म से देशन होती है कि जब आपको पेरट जा रहे हैं तो आपने क्या क्या आपके तूस इंडोंस की आक्टिविटीज है क्या आपने खाना बहुत सारी चीजह होती ही जो हम डाइट खाते हैं तो उससे हमें होड़ा जादा प्राबलम होती है ब्लीडिंग जादा हो जाती है सम्टाइंस मुझे लगता जगदीजी एगरी करेंगे कुछ दाइट के पैटन्स ऐसे होते हैं कि जब हम पिरट के दौरान चंडी चीजे खाते हैं तो हमें पेन हो जाती है या पर नॉमली हमें बहुत जगदीजी का भी पक्सुन लेते हैं कि उनका क्या गया जगदीजी आप बताएगा कि आपको क्या लगता है इस दोरान आपकी जो परसनल स्टेडमेंट जाना चाहेंगे क्योंकि लोगों को यह लगता है कि नहाना नहीं चाहिए सबको नहीं का बलकि कुछ ऐसे वर्ग है को लगता है कि मेंसुरेशन के दोरान नहाना नहीं चाहिए तो आपको क्या लगता है कि मेडिकल टर्म में क्या कहा जाता है कि नहीं नहाई है उल्टा इसमें सैनिटाइजेशन का ज़्या रखना चाहिए और नहाना कोई मनानी होता है कहीं जाना कहीं मनानी होता है और काफ कुछ लोग जो हैं सेलिब्रेट ना करके इसको एक उसमें मित बना देते हैं कि इस दौरान ये सोही में ना जाए, नहाए नहीं, किसी से बात ना करे, वो उसको एक किसम का अग्जीब्रीशना दिमाग में जो हैं डिप्रैशन की बातें डाल देते हैं, खुशी वाली बाते ह हैं वो एक्षिली बहुत सुसाइटी हैं जिसमें ये सैलिबरेशन वाली बात होती है तो आपके एक अडर्ड बात है पर अगर हम जमुकश्मीर की बात करें तो जादतर लोग ये इसको एक टैबू आज भी समझते हैं इसको स्टिग्मा समझते हैं कि डिस्कस नहीं करना है औ और वो जो बच्ची है वो उसकी वज़ा से परेशान हो जाती है डिप्रेशन में चली जाती है उसको लगता है कि कुछ अन्होनी हो रही है जबके ये नार्मल फिनामिना है और इसको जो है वो बचारी डिप्रेशन में इरिटेशन और डिप्रेशन में और आपने आप में उसको लगता है कि कुछ बुरा हुआ है जबके ऐसी feeling होनी चाहिए कि ये this is good, ये celebrate करने का time है तो ऐसा अगले, मगर parents, society, family, इन सब का इसमें role है कि proper education और interaction जो है, वो अच्छी positive way से करें ताकि जो बच्चे हैं ऐसे, वो depression में ना जाए प्रिति जी अब आप से हम एक स्वाल करेंगे कि जब आप लोगों को जाके pets देती है क्योंकि हमेशा हमने देखा भी है कि लोगों को aware भी करती है तो उस दोरान जब आप रूलर एरिया में जाती है तो क्या बदलाव आपको दिखते हैं जो अर्बन एरिया में है पर रूलर एरिया में नहीं है ऐसी क्या चीज़े दिखती है आपको वहाँ पर एक को जो सबसे important चीज मैंने notice की है जब हम ऐसी चीज़े देने जाते हैं तो मैं कोशिश करती हूं कि जिस भी सब्सक्राइब को अगर कोई लेडी आई है तो उनके हजबन मार्केट में जाकी यह चीज नहीं सरी सकते हैं तो चुपा के राप करके लेकी आएंगे यह इसके बारे में बात भी नहीं करेंगे तो मैं कोशिश करती हूं कि एक यह सैप उठाया जाए कि कि किसी फीमिल को अगर कोई सानेटरी नैपकिन का पैक देना है तो उसके हजबन साथ में हो कि यह कोई चुपाने वाली चीज नहीं है आप ओपन इसको डिसकर सकते हो और मैं अपनी वाइस के लिए यह नापकिन का पैक खरीज में आया हूं यह बहुत इंपोर्टेंट सीज है जो हम कोशिश करते हैं दूसरा यह होता है कि जब भी हम ऐसी ग्राइज में जाते हैं हम देखते हैं कि लोगों में अवेर्नेश से ही नहीं है सैनेटरी नापकिन तो एक साइड पे रहा चाप्टर आप अपनी फीमेल की हेल्थ को लेके फीमेल की रिप्रोड़क्शन सिस्टम को लेके आपका उनका जो फामली प्लानिंग की चीजें वो भी डिसकस करना शुरू कर रहते हैं लगता है कि शायद हम कोई ऐसी चीजें को करने आए हैं फेल्प डिपार्टेंट की तब से जो कि शुक्रिया आपका पूरी जानकारी देने के लिए कि समय कम रहा चुका है और हमारे गेस्स ने आपको बताया कि क्या कुछ चीजें निकल कर सामने आती है जब वो पर बागी आज भी ऐसी है जो अन हाइजिनिक मैथर से मेंसुरेशन के दोरान यूज होती है चलिए यह वाली अब बत अगर हम सरकार की और से बहुत सारी ऐसी पॉलिसी निकाली गए थी जहां पर महिलाओं को अवेर करने के लिए और उनको पैड्स देने के लिए भी मुह चलिए आज इस पेशकर्श में हमने मेंसुरेशन पर बात किये थी कल किसी ने मुद्ध को लेकर आएंगे जहां पर सुसाइटी पर भी बात होगी और बात होगी कि आखिर कर वो मुद्धा बैलेट क्यों है आज के लिए इतना ही मुझे दीजिए जादर नमस्कार